हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी सेव बटाटा पुरी जो बनाने में बहुत एजी है और खाने में बहुत टिस्टी है आप एक बार खाएंगे बार-बार बनाएंगे अपने फैमिली के साथ इंजोई करेंगे इसके लिए एक प्लेट पुरी ले ले दो आलू ले उसको नमक और लाल मेरेस डाल के मैश कर ले एक टॉमेटो एक प्यास ग्रीन चत्नी अच्छी टीकी चत्नी इमली की मेठी चत्नी दही को शकर डाल के बीट किया है यह फिकी से हो बुंदी के साथ बहुत टेस्टी रगता ह बुना हुआ जीरा पाउडर, चाट मसाला, काला नमक और लाल मिलच हम इसमें अलो फिल करेंगे यह बहुत टेस्टी लगता है सभी को बच्चों को बड़ो को यह मीठी चत्नी डालेंगे टीकी चत्नी डालेंगे चत्नी को अच्छा तीखा बनाएंगे यह मीठी चत्नी के साथ इसका बैलेंस बन जाएगा अब इसमें थोड़े से इसमें थोड़े से टॉमेट डालेंगे अपने घर के अंदर अपनी फैमिली के साथ इसको ज़रू ट्राय करें थोड़ा प्यास डालेंगे हम सभी में दही डालेंगे वह थी टेस्टी रखता है इसनेक्स के टाइम पर शाम को सभी के साथ फैमिली के साथ इसको ज़रू करें सभी थोड़े मसाल डालेंगे पुना हुआ जीरा पौदर चाथ मसाला पौदर काला नमक लाल मिरच फिर इसमें थोड़ा सा चतनी दालें पुरी लाल चतनी दालेंगे यह त्यक्याज़ा प्रणिगे पौदर बॉग अध्यक्याई अच्छी मीठी वाली देती है फट्टी मीठी का बैलेंस अच्छा बनता है दही डाले दही को थोड़ा अच्छा गाड़ा रखें सेव भी अच्छी डाले और आपको यह मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगे तो आप लाइक शेयर का बटन ज़रूर दबाएं और मेरी चेनल को सब्सक्राइब करें कर दो झाले दो आपको आपको पोड़ाग अच्छी मेरी आपको भी अगर दो आपको पिर भी अगर दोड़ाग का यह ज़ागा दो आपको का अज़ा ख।